हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं सपना आप सबका स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल Sapna ki chhotisi duniya में। तो यहाँ पर मैं आज वीडियो स्टार्टिंग कर रही हूँ नाश्ते से और यहाँ नाश्ते में मैं बना रही हूँ आज बिल्कुल ही न्यू और हेल्दी से भरा पोहा। तो देखिए मैं किस तरह से पोहा बनाती हूँ और साथ में चाय, क्योंकि इतनी बरसात हो रही है ना, तो इस बरसात में नाश्ता ये तो बनता है। तो इसमें मैंने घी डाला है कढ़ाई में। आप घी के जगह पर रिफाइंड ऑयल या फिर करुआ तेल, मतलब करुआ तेल मतलब हुआ सरसों का तेल, ये भी डालकर बना सकते हैं आप। मैंने इसमें घी का प्रयोग किया है क्योंकि मेरे पास घी था तो इसलिए। तो घी का टेस्ट अलग आता है, ज़रा कुछ और टेस्ट आता है। तो इसमें प्याज और बस कुछ इसमें नहीं डाली है, सिर्फ प्याज और हरी मिर्च और बस इसी को भून लेना है हमें। और भून कर जैसे कि मैंने दोनों चीज़ डाला है और उसके साथ ही मैंने बादाम भी डाल दी हूँ साथ साथ में, कि साथ साथ में अगर डालने से ना ये अच्छा भून जाएगा भी, दोनों भून भून जाएगा। मतलब बादाम भी हमारा अच्छी तरह से हो जाएगा और प्याज भी हमारा ब्राउन कलर हो जाएगा। तो साथ में इधर मैंने चाय बनाई हूँ, तो चाय ये बना रही हूँ तो लेकिन मेरे हस्बैंड को, मतलब मेरे हस्बैंड को चाय चीनी वाले नहीं पसंद है, तो मैं क्या करूँगी, उनके लिए चाय इसी तरह निकालूँगी और इसके बाद मैं उसमें चीनी डालूँगी जो मैं पीऊँगी। तो मेरे घर में मैं और हस्बैंड ही थोड़ा मोड़ा चाय पी लेते हैं, जब मन करता है तो पी लेते हैं शौक़ से। उतनी मुझे आ, मतलब अथी नहीं है चाय की कि जैसे कि पीना ही तो पीना ही है, तो इसलिए। तो इसमें देखिए हल्दी और नमक मैंने डाला है पोहे में और इसके बाद मैंने पोहा धोकर रखा हुआ है और जब भून जाए तो इसमें टमाटर भी डाल दूँगी और टमाटर डालने के बाद अच्छी तरह से इसे हम मुझे पका लेना है, गला लेना है। टमाटर भी गल जाए तो इसमें पोहा डालेंगे। तो मैं कहाँ थी, चाय पर। <laughs> तो चाय तो चाय मेरे हस्बैंड पीते नहीं हैं उतनी, कभी-कभी शौक़ करता है तो पीती हूँ। और मौसम इतना बढ़िया किया हुआ, इतना बढ़िया बढ़िया क्या, इतना बरसात, इतना बरसात, मतलब पानी पड़े जा रहा है। तो देखिए इसमें मैंने डाल दी हूँ पोहा और मैंने पोहा धोकर रखे हुए थे और इसे अच्छी तरह से भून लूँगी। भूनना नहीं है, बस हो गया मेरा तैयार। इसे अच्छे से चला देना है धीमी आंच पर। बस मेरा ये पोहा तैयार है। और ये देखिए कितना अच्छा पोहा बना, बहुत ही टेस्टी लगा ये पोहा। आप इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही अच्छा लगेगा ये पोहा खाने में। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। इसमें टमाटर का जो अलग टेस्ट आता है, खट्टापन, जो बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पर देखिए एक चाय बिना चीनी का, एक चाय चीनी वाला है जो मैं पीऊँगी। और मेरे हस्बैंड बस मेरे दो बेटे हैं जो नहीं पीते हैं, हर्ष और आदित्य नहीं पिएगा क्योंकि उन्हें चाय मैं देती भी नहीं हूँ। और कभी कभी शौक करता है तो पीता है बस, वैसे मैं रोज़ नहीं देती हूँ क्योंकि चाय हानिकारक भी है, उसके जगह कुछ और जूस वगैरह पिएगा तो अच्छा रहेगा हेल्थ के लिए, उन लोगों के लिए। तो यहाँ पर नाश्ता हमारा हो गया है और नाश्ता करने के बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर। कपड़ा वगैरह था बहुत, बच्चे नहाए धोए थे तो उसी उन्हीं लोगों का कपड़ा था, तो कपड़े को मैं धो लेती हूँ। और बरसात मतलब पानी इतने पड़ रहे थे दो दिनों से ना कि पूछिए मत, बहुत पानी पड़ रहे थे। तो कपड़े भी ना जो भी खींचती थी ना तो ख़राब जैसे लग, जैसे कि उसमें गंध आने लगता है ना, जब भी बरसात धूप में नहीं सूखता है तो थोड़ा सा गंध आने लगता है कपड़ों में, स्मेल अलग टाइप का। तो इसीलिए वो। और आज ना धूप थोड़ा आया है और हवा तो बहुत चल रही है, बहुत हवा चल रही है। तो आज थोड़ा धूप हुआ है, आज सुबह में पानी पड़ा था और अब मैंने धूप आ गया है और तो इसलिए मैंने सोचा कि सारी चीज़ों को मैं धो देती हूँ। पायदान था तो उसको भी मैं धो ली थी, धो लूँगी अच्छे से और उसे धूप में थोड़ा सूख जाएगा तो ठीक रहेगा। बहुत दिन से धूप, तीन चार दिनों से लगभग धूप नहीं उग रहा है, बहुत ही पानी बरस रहा है और हवाएं खूब चल रही है, हवा तो मस्त है। तो आज सिर्फ हवा चल रहा है, सुबह में थोड़ा सा पानी पड़ा था और हवा आज सिर्फ हवा ही चल रहा है, बहुत मस्त हवा चल रहा था आज। तो फ्रेंड्स, और इसके बाद मैं स्नान वगैरह कर लूँगी और घर में पोछा वगैरह लगाई हूँ, इसके बाद ही धो रही हूँ कपड़ा और इसके बाद मैं हाँ जाऊँगी स्नान वगैरह भी करना है मुझे।
तो फ्रेंड्स हमारा स्नान हो गया है और यहाँ पर बाल झाड़ रही हूँ। तो इतने आ, मतलब इतने <laughs> उलझे हुए रहते हैं ना बाल कि मुझे झाड़ने में लग जाता है बहुत टाइम। और, और देखिए कितना हवा चल रहा है ना? बहुत हवा चल रही है और बहुत अच्छा मौसम भी किया हुआ है। तो मैं बालों को भी बाहर ही झाड़ती हूँ, अंदर झाड़ने पर कहीं केस उस गिर जाता है तो खाने वगैरह में चले जाएगा ना तो कोई खाना नहीं खाएगा मेरे यहाँ। <laughs> क्योंकि अच्छा भी नहीं लगता ना, एक अगर केस मिल जाए खाने में ना तो उल्टी आने लगती है। मुझे भी यही हाल है, कुछ भी केस भी आ जाएगा ना खाने में तो उल्टी जैसा आने लगता है। तो इसलिए मैं बालों को बाहर ही झाड़ती हूँ, इधर की इधर गिरेगा तो कोई बात नहीं होगा। तो फ्रेंड्स तबीयत दो दिनों से थोड़ी सी ख़राब थी तो मैं किसी के पास नहीं जा पाई हूँ। और बस तो फ्रेंड आज की वीडियो यहीं तक था फ्रेंड्स। तो बस इतना ही था आज की वीडियो फ्रेंड। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।